अब आप कहेंगे क्यूं? हमने तो कितनी पर ये से करके चीक को रोक लिया है और हम बड़े समीजदार दिखें पर अगर आपने ऐसा किया है और आप आज भी जिन्दा है तो मैं कहना चाहूंगे कि आप भागयवान है क्योंकि ऐसा करना आपके लिए कितना खतरना हो सकता है कि आप खुद भी नहीं जानते होंगे आप बताते हैं चीक आने पर आपके शरीर के अंदर की हवा की रफटार पताए कितनी होती है? सो मील प्रती घंटा और कहीं बार इससे भी ज्यादा होती है अब सोचिए कि इतनी तेज रफटार को आप रोकने की कोशिश करके कितनी भारी गलती करते हैं सर्दी खांसे होना बहुत आम चीज है मौसम बदला नहीं कि नाक पनीली में हसूस होने लगती है फिर चीकते चीकते जान आफ़त में आ जाती है सबके साथ यही होता है कहीं बार आप जब लोगों की बीच होते हैं तो नाक दबाकर, मूँ दबाकर चीक को रोक लेते हैं ज्यादा तमीजदार बनने की कोशिश करते हैं ना अगर आपको भी ऐसा करने की आदत है तो मैं बता दू इसे छोड़ दीजे कहीं आपके साथ भी वैसा ना हो जाए जैसा एक 34 साल के आदमी के साथ हुआ उसे चीक आ रही थी इसे रोकने के लिए उसने नाक पकड़ी मूँ बंद किया और चीक को रोक लिया चीक को बाहर निकलने की जगाएं नहीं मिली इससे एक गले के पीछे और जोर पड़ा और वहाँ छेद हो गया चीक के फोर्स के कारण गले की नाजुक मां स्पेशियों में छेद हो गया जाहिर है उसे बहुत दर्द हुआ होगा ना कुछ बोल पा रहा था ना कुछ निकल पा रहा था मरीज की जांच से पता चला कि छीक रोकने के कारण उसके गले का पिछला हिस्सा जिसे डॉक्टर फैरिंग्स कहते हैं वो तूट गया था डॉक्टरों के मताबिक छीक के समय हमारी सांस की नली और सीने में हवा का बहुत तेज दवाब होता है फिर जब कोई नाक और मूँव बंद करके छीक रोकने की कोशिश करता है तो एका एक प्रेशर और ज्यादा बढ़ जाता है शरीर के इस हिस्से में मास पेशिया वन वे टाइप की होती है क्योंकि इनका काम बस हमारे खाय पिये को निगलने में मदद करना होता है ऐसे में जब हवा का दवाब बढ़ता है और उसे बाहर निकलने की जगा नहीं मिलती तो मास पेशियों में छेद होने का खत्रा पैदा हो जाता है तो नाक के छेद को ढखकर और मूँ बंद करकर छीक रोकने की कोशिश नहीं करनी चाहिए इसे बहुत घंबीर दिक्कतें हो सकती है जैसे कि मैंने आपको बता दिया फेपड़ों के पास की जगा में हवा फस सकती है यहां तक कि दिमाग में खून ले जाने वाली नसें भी